हेलो सुरेंट्स वेलकम टू माइनर्चर मैं हो कृष्णा कैसे आप सब लोग मस बढ़िया तो उमीद कर रहा हूं पढ़ाइस आप सब लोगों की बहुत अच्छी चल भी होगी ठीक है ना हम लोग भी धिरे धिरे चैप्टर के या कहें के सब्जेक्ट के अंच की तरह क्या होते हैं ठीक लेकिंग्व को पता हैं एंटीबाइोटिक्स क्या होते हैं ठीक लेकिन आगा कर सक्के चले तो बच्छास तक्यूदी हैं फिर बोला है टेत्रासैकली नूसके दो ड्रग हैं फिर पॉला है मैक्रोलाइड उसके अंदर दो डूट रहें फिर बोला है मिसलेनियस उसके अंदर रहें जिनको बासमें नहीं आ रही पॉस्ट करके तुरहन स्लेवस उठा लें अपना ठीक है पक्का औरना समझ में नहीं आगी बाती है अब उसमें क्या है यह चार्ड ड्रक्स एं पक्राइब और अंदर यह तीन आते हैं तो हमें बीटा लेक्टम को फोड़ा सा क्या करना पड़ेगा डिसकर्स करना पड़ेगा तों इस फिज्स कीटरीर 3 उसकी heading के according यह दिया हुआ है, ठीक है, यह 3 mention कर रखे हैं, यह 2 mention नहीं है, A और B, उसमें direct यह 1, 2, 3, 4 यह drugs दे दिये हैं, किलिए हो गया यह बार इतनी, चले आगे, doubt clear, okay, तो antibiotics, तो आप देख लें, क्या होते हैं antibiotics, तो इस्टार्ट करें अगर हम लोग, तो क्या कह रहा है, the term antibiotic, कह रहा है, the term antibiotic means opposing life, है ना, life को oppose करने वाला, life को रोकने वाला, जो life को रोकेगा, anti, ठीक, it is broadly used, यह एंटी मतलब, उल्टा, रोकने वाला, बायो, बायो, पताना, biology, बायो, जैविक, लिविंग, तो life को रोकने वाला, it is broadly used to refer to any substance, ठीक है, यह broad, मोटे तोर पर refer किया जाता है, any substance, कोई भी substance, used against microbes, कोई भी substance, अगर microbes के against में इस्तमाल किया जा रहा है, microorganism को यानि की जो हमारे अंदर infection पैदा करते हैं, उसके विरोध में अगर इसका इस्तमाल किया रहा है, कोई भी substance, तो उसको मैं जनरल तोर पर antibiotic बोल सकता हूँ, ठीक है, but in the usual medicine uses, अगर medicine के तोर में बात करें, antibiotic such as pencillin, are those produced naturally, ठीक है न, करहा है, antibiotic are those produced naturally, बन्तर एंटिवाइटिक की medicine के तोर पर antibiotic definition को बदाना चाहरा है, एंटिवाइटिक वो है, एंटिवाइटिक are those, एंटिवाइटिक वो है, produce, जो कि produce किये जाते हैं, naturally, कुद्रती तोर पर, by one microorganism, एक microorganism, खास तरह का chemical बनाता है, जिस कुछ chemical से उसके आजपास के दूसरे microorganism क्या होते हैं, मर जाते हैं, हम लोग इसका फाइदा उठाते हैं, ठीक है ना, यह बात समझ में आगी, तो कह रहा है, एंटिवाइटिक are those, वो है, जो produce, naturally, produce होते हैं, by one microorganism, fighting another, जो दूसरे से लड़ रहा है, वेराज, non-antibiotic antibacterials, such as sulfonamides and antiseptics are fully synthetic, non-antibiotic, ठीक है ना, एक तरह से non इसले बोल दिया है, क्योंकि यहाँ पर क्या है, fully क्या हो रखे हैं, synthetic है, non-antibiotic, but antibacterials है, देको antibacterial बोला गया है इनको, ना कि antibiotic बोला गया है, antibiotic क्यों बोल जागा है, बात समझ में, आरे हो बहुत बारीक सा अंतर है, ये भी bacteria को kill कर रहे हैं, ठीक है ना, वो भी bacteria को kill कर रहे हैं, ठीक है, ये भी किसी की जिन्दगी ले रहे हैं, सलफोनामाइट्स, ये भी किसी की जिन्दगी ले रहे हैं, सलफोनामाइट्स, बट ये जो antibiotics हैं, ये produce किये जा रहे हैं, किसी organism के द्वारा, और ये जो सलफोनामाइट है, ये हम लोगों ने कैसे बना लिए हैं, सिंथेटिक कली बना लिए हैं, इसी लिए इनको अलग पढ़ते हैं, और इनको अलग पढ़ रहे हैं, I think ये doubt clear हो गया, बच्चे बहुत समझते हैं, कि सभी वो भी antibiotic है, ये भी antibiotic है, इनको अलग-अलग क्यों पढ़ा जा रहा है, कि लिए लोगी बात, ओके आगे आते हैं, क्या रहा है, however, both classes have the same goal, however, तो भी, जो भी है, लेकिन दोनों क्लास, चाहे सल्फोनमाइड हो, चाहे अंटिबाइट को, उनका मकसद एक है, have the same goal, एक ही मकसद है, killing और preventing दा, मारना, या रोकना, किसको, the growth of micro-organism, micro-organism की growth को रोकना या मारना है, and both are included in, इन दोनों का हम लोग किसके अंदर count करते हैं, anti-microbial chemotherapy, एक नाम दे दिया गया, ऐसी therapy, जो anti-microbials होती हैं, यह दोनों उसके अंदर count की जाती हैं, clear है, anti-bacterial, अब बात करें सोरा सा, includes, इसके अंदर क्या के आते हैं, anti-bacterial के अंदर, anti-septic drugs, anti-bacterial soap, and the chemicals, disinfectants, whereas antibiotics are an important class of antibacterial, anti-bacterial, anti-bacterial के अंदर सब आ गया, but, antibiotic भी anti-bacterial के अंदर है, ठीक है, ना, but, यहाँ पर क्या है, यह जो है, antibiotic used more specifically in medicine and sometimes in livestock feed, यह एक खास करकि, मतलब उन्हों पता है कि किसको मारेगा, ठीक है, और उसमें इस्तमाल किया था, medicine में and sometimes in livestock feed, याने कि livestock मतलब जो हमारे पालतु जानोर होते हैं, उनके खाने में चारी में इसको इसको इस्तमाल करते हैं, antibiotic भी antimicrobial है, बट क्या कह रहा है, antibiotic type of antimicrobial substance active against bacteria, यह खास करकि bacteria को kill करेंगे, यह या तो मार देंगे या रोक देंगे bacteria की growth को, a limited number of antibiotics also possess anti-protozoal activity, कुछ limited number of antibiotics ऐसे हैं, जिसके अंदर रखते हैं, anti-protozoal activity या प्रोटोजोन को kill करने की छमता भी रखते हैं, antibiotics are not effective, not effective against virus such as the common cold or influenza, यह virus के खिलाफ काम नहीं करेंगे, बात clear हो रही है, चलें आगे, मज़ा आ रहा है, ओके, आगे आते हैं, अब जोगों बच्चों मोटा मोटा तुम लोगों को बात बहुत अच्छे से clear हो जाएगी, antimicrobial, इसको हम लोगोंने, 1, 2, 1, color change करेंगे, कर लेते हैं, 1, 2, 3, 4 और 5, तो total antimicrobial की microbes ही, 5 तरीके के हैं, जो हमको मारेंगे, मतला, sorry, मारने हम मतलब है, जो हमारे इंदर infection पैदा करते हैं, fungus, virus, parasites होते हैं, और protozoals होते हैं, तो जो fungus को मारेगा, antifungal, virus को मारेगा, antivirals, parasites को किल करेंगे, हमारे पेट में कीड़ें को गगरे हैं, anti-parasitic, protozoals को किल करेंगा, जैसे कि malaria वाला था, तो anti-protozoals हो गया, ओके, anti-parasitic की बात करें, तो इनको मोटा मोटा उसमें तोड़ा गया हमको, कैसे, chemical, यह देखो, मोटा मोटा यहांसे हमने समझते हैं, chemical structure के हिसाफ से इसको break किया गया है, बैक्टेरिया के हिसाफ से इसको break किया गया है, बैक्टेरिया के हिसाफ से इसको divide किया गया, मतलब मैंने बाई बदा रहा था हमें, classification करना चाहो इसकी, क्या करना चाहो, classification, तीन तरीके से कर सकते हैं, chemical structure के अधार पर, mode of action के अधार पर, बैक्टेरिया के उपर कैसा अधार दिखा रहा है, बैक्टेरिया के growth को रुखेगा, कि मार देगा, या दोनों मिलाजूला अधार करेगा, बास संज मारी है ना, ओके, तो chemical structure के इसाफ से बात कर तोटल हमारे पास 17 है, सलफोना माइड्स, ठीक है ना, ये कोना आगे, सलफोना माइडिया आगे इसके अंदर, डाइ अमीनो पाइरिमाइडियन, ठीक है ना, क्विना लॉंस, ये याद नहीं करना है, classification दूँगा मैं अभी, ठीक है ना, जेस्ट एक नाम ले रहा हूँ, बीटा-लक्टाम अंटिवाइटिक, टेट्रसेख्लीन, नाइट्रोबेंजीन, अमीनो ग्लीकोसाइड, मेक्रोलाइड, लिंकोसामाइड, ग्लाइकोपेटाइड, अक्साजोली, डाइनन, ठीक है ना, पॉलिपेटाइड, नाइट्रोफिरान, नाइट्रोइमीडाजोल निकोटिनिक एसीड पॉलीइन एजोल मोल ओफ एक्सिन के अधारे बात करें वह एंटिमेटिक जो सेलवाल की सेलवाल बनने से रोक देगी लीकेज कर देगी सेल को इनिमीट प्रोटीन सिंथेसिस बनना रोक देगी 에게 कोड को बिगार देगी इंवीत डी ओर्न गारे से काम क्या होता है डी अने बंते मुझी जोड़ना डी ने ज़ुडने निटे गी दे एक कार्वोःडिट से रोटी के तूट करके गुल्कोess बनी expert को सबूनी नहीं नहीं पाएगा सभीद को एंटर्मेणीडियारी मेटाबॉलिट कि इस तरीके से ये आज तरीके हैं इस तरीके से antiobiotic क्या कर सकता है bacteria को kill कर सकता है ठीक है फिर स्ट्राटिक की बात करें जो रökेंगे उसकी ड्रक भीकिन का नाम है क्लोरूम्फैनिकोल ठीक हैं साइडल साइडल की हिसाब से मारते हैं Static Saddle दोने हो सकते हैं तो मोटा मोटा मेरे खाब से वास सामझ में आ रही होगी कि क्या है anti-microbial उन में से anti-biotics क्या चीज है किलियर है? चलें आगे ओके Next classification of anti-biotics की बात करें तो दो तरीके से classification कर रखा हम लोग ने हापर इसका पहला है according to chemical structure तो कितने होगे हमारे पास एक दो तीन चार पांच छे साथ और आठ टोटल आठ केमिकल इस्ट्रक्टिर के दार पर हमने तोड़ रखा है पीछे जो हम लोग बात कर रहे थे उसमें हमारे पास कितने है 17 है ठीक है तो 17 हम याद नहीं करेंगे हम केवल जो मोटे मोटे जो खास खास है आठ ये याद रखेंगे के लिए लोगी बात mode of action हम पीछे अवी डिसकस करी चुके है ठीक है ना mode of action ये आठ से वह ये आठ को थोड़ा सा tablet form में देख लें अगर तो कुछ ऐसा हो जाएगा कौन कौन है पहला inhibit cell wall synthesis cause leakage from cell membrane inhibit protein synthesis ठीक है ना ये दूसरा तीसरा क्या है inhibit protein synthesis चौथा क्या है cause misreading और RNA and affect permeability ठीक है पांचवा क्याने की RNA misreading misreading का मतलब क्या होता है जो DNA के उपर information read करी जाती न उसको proper read नहीं होने देगा DNA garage को रोग देगा छटा क्या interfere with DNA function वही सारी चीज़ें आवही है साथवा क्या interfere with DNA synthesis और आठवा क्या है interfere with intermediatory metabolism ठीक है तो यहाँ पर उसके example दे दी है यह इसमें पैंसिलीन है सेफलोस्पोरी ने साइक्लो साराई घ्राक फिर छो ने इसमें पॉली soothing को ने इसमें नीचे तीन अनि यह इसके ठीक की छोटा रहे गां की तुम लोग कि कि ранाक करो इसके chemical structure के इसाफ से याद करो किलियर है बाते हैं ओके अगर एक याद हो जाए फिर दूसरा भी याद कर लेना आगे आते हैं बीटालेक्टम एंटिभी एक्टैना तो क्या है ये बीटालेक्टम यहाँ आओ देखें बीटालेक्टम ऐफ जिसके अंदर क्या होती है एक beta-lectam ring होती है इन देर chemical structure जैसे कि पीछे वाले में लाक्ष लेक्टेर मोग हो ने क्या देखा था यह क्या है लगों से मिलके बनाए अब लेक्टम किया है अलेटमी ज़ात एक लेक्टम जो है उसको कहा जाता है साइकलिक अमाइड हम पता है खोता है सी यो और च सुमाइड के लिए एन बीटा लेक्तम हाग नेम सो बिकॉस नाइटोजन अटम इस अटेश्ट टू जा बीटा कार्वन अटम रिलेटेट तो नो कार्बोनील यह कार्बोनील लगा हुआ है कलर चेंज कर दो थो थो ला सा ओके यह सी लगा हुआ है अगला सी और यह तीसरा सी देखो में ग्रूप क्या आ गया है यह सी आ गया यह हो गया अलफा यह हो गया बीटा बीटा से कौन लगा हुआ है फिर वेरा यह लगा हुआ है ठीक है ना अमीन ग्रूप लगा हुआ है नैटोजन अटम लगा हुआ है तो इस आगे आए कुछ और बाते समझते हैं इसके बारे में मोस्ट बीटा लेक्टम एंटिबाइटिक वर्क बाय इनिवीटिंग धूल है सेल्वाब शिंदैसिस अब यह पकड़ लो लाईंग जातर क्या होती है सेल्वाल सिंदैसिस और रोब देंगी ठीक है इन बेक्टेरिया दा फस्ट ठीक है यह पकड़ लेना सब के अंदर मेन फंक्शन यह सब्सकें लाश्रलेक्टर में सॉलफोजण मैट्स में बता होगी कहानी सबको वाज आइसोलेटेट फॉर्मार रेयर वेरियंट ऑफ पैंसीलियम नोटेटम इसके अंदर से पैंसीलियम को निकाला गया था पहली वार ठीक है बैक्टेरिया है कि बैक्टेरिया ओफान डवलप रेस्टेंस टू बित लेक्टतेंस अंटिवायटेगी कहा रहा है बीट één डे था अच्छी बात है वेकटेरिया अकसर यह बैक्टेरिया होते हैं कॉन बैक्टेरिया रिजिस्टेंस डवलक्ट कर लेते हैं ठीख्टीर्च pista कह रहा हाँ wealth नीया ठीक है अब ऐसी में आहेस स्माजना इंट्रेस्टिंग बाट चोभलो पूच्छे फोड़ा बद मेडिकल ज्यान समझते हैं और जिनके एक श्टोर हो इस बात को समझ जाएंगे तुरंट ऑडिटैन वेक्ता इंतिवाटिक भाय सिंतेसाइजिंग कर लेते बिटा लेक्टमेस एक अपने들 अंसरे को तोड़ देती है रिंग टूड़ जाएगी कौन तोड़ आ रिंगो 黨 City estimate में थो आपकि पता है कि तुम कैर यह यह ऐख तुम मोचे मूद में बपनांवाई भण प्ना लिया लेक्ट चलने वाले हैं तो पैले सेな चले चलने से फक्रू कॐल तो उसका होगा यह ठीक है नहीं तो इसने कहा अच्छा बार-बार खा रह खा रहे हो ने बना लिoby पीटा लेक्टमेज आई खाई हमने खटाक से तोड़ दिया बीटा लेक्टमेज को हम ठीक ही नहीं हो रहें डॉक्तर बास करें चाहिए जो अटेक करेगा बीटा लेक्टम रिंग के उपर तू ओवर्कम इस रैंजिसरेंस व और कंपार पाने के लिए बीटा लेक्टम अंटिवाोतीक कं दी गिवन विद बीटा लेक्टमेज इनिवीटर इस इंजाइम जो बना लिया बीटा लेक्टमेज इसको रोकने वाला एक driving Meatzan ओर समय मिला दे जाता है जैसे की प्राइवियूलेनिक एसीड याद आया एक बड़ा फेमस है आजकल क्लिवाम है या ड्रॉक्स के साथ कहीं पर देख लो जैसे आमोक्सलीन है सेपडॉक्सी में साथ में लगा होता है ग्लाइवियूलेनिक एसीड यह इसलिए लगा हुआ है कि अगर बैक्टिरिया बीटा ले को तोड़नी की जुगाड़ कर ले तो उसके उसके एंजाइम को तोड़ने के लिए हम साथ में वेडिसिन और मिला जेते हैं चीक है है ना मैज़दार चीज ओके आओ अब देखते हैं बीटा लेक्रम एंटिवाटिक्स तो यह पैंसिनल की केटेगरी हैं सारी लैपटॉप अगरा में होता है जितनी जनरेशन आगे आते जारी उतना एडवांस होता जा रहा है याने की सबसे इफेक्टिव एंड लीष्ट साइड एफेक्ट वो यह होंगे यह क्या होंगे उतने इफेक्टिव नहीं है जैसे सा आगे बढ़ेंगे यह ब्रॉड इस्पेक्ट्रम होते चले जाएंगे ठीक है इनकी एफिकेसी बढ़ती चले जाती जनरेशन के इसाब से ठीक है यह कारवापीन सा तुप निर्गों याद रखोगे इसके अंदर चले आगे तो बीटा लेक्टम के अंदर पहला आता हमार पास पैंसिलिंग जी जी क्या चीज है जी कुछ नहीं है जी जी कुछ नहीं अभी इसका इस्ट्रक्टर कहां गया हाँ इसमें बेंजीन रिंग है ना बेंजीन जी क्या हुआ हुआ है क्या हुआ है क्या हुआ है जी में बता रहा था जी क्या चीज है जी कुछ और नहीं है क्या चला गया यहां पर क्या लगा हुआ हुआ है ट्क है न है जा है पर क्या लगा हुआ है यह यह बेंजीन लगा हुआ है तो बेंजीन की वैसे यहां पर किया गया मेरे पास एक जी आ गया और कुछ खास इसका मतलब नहीं है के लिए तो थोड़ा समझ लें इसको पैंसिलीन पी या पी सी एन या पी एन शौर्ट फॉर्म में लिखते हैं हम लोग और ग्रूप ऑफ एंटिबायोटिक और इजनली अप् पैंसिलिय हम मोट्स मोट्स आप अब आगाव फंगस प्रिंसिपली पी पी क्राइसोजीनम और पी रिवेन नाम के फंगस थे उसके अंदर से हमने पैंसिलीन को एकट्राट किया दा निकाला था ओके अट नमबर ऑफ नेच्रल पैंसिलीन्स है विन दिसकवर का इसारे है जो हमारे clinical use में है मतलब उनकी efficacy बहुत अच्छी दी और उनका side effect सबसे कम थे ठीक है ओके उनका नाम क्या है पैंसिलीन जी एंड पैंसिलीन वी ठीक है यहां पर इनका मतलब नहीं है इसके रिसाब से इनके नाम देदे जाते हैं यह गिवन बाय माउथ यह आयम और इंट्रवेटर से पैंसिलीन जी है यह इंजेक्शन के तौर पर मिलता है और यह हम लोग टैबलेट या क्या फिलको रोप में हमको मिल जाएगा ओके पैंसिलीन वर को काई और स्ट्रेप्टो को काई जो बीमारियां फैलाती है यह सबसे पहले ऐसी मेडिकिसिन थी जो इन बैक्टिरिया के खिलाफ बहुत काईजे से लड़ रही थी ठीक है बट ऑके बाद में आएंगे मोड अफेक्शन की बात कर लेते हैं सब में सेम रहेगा समझाता हू झाल पैंसलीन जी बाइन टूवेट फैंसलीन बाइन ऑनिक रखर जाएगा और उनको इनकिंटिवेट कर देगा क्या हो जाएगा से ओके अवैंसलीन बाइंडिंग बैक्ते इसको ना कीप Stress crसेनर कॉटेपा में सेन स्यंदे चांग ऑप्योडS होता क्या है in activation of PBS अगर pencil binding protein in activate हो जाए तो interfere with the cross linkage of the peptidoglycan chain necessary for bacterial cell wall strength and rigidity हम ऐसा समझ सकते हैं कि जो peptidoglycan chains होते हैं ठीक है थोड़ा समझ लो यह तरह खास chemicals होते हैं यह chains होती हैं यह cell wall को ना ऐसा hold करके टाइट बांध है रखती है एक तरह समझ लो कि जैसे की इंट के बीच में सीमेंट लगाते हैं तो एक दूसरी इंट चिपक जाती है सीमेंट का काम करती है वैसे peptidoglycan change होती है यह करती है बैक्टेर सेल बनेतों सब्सक्राइब यहांपर हो जाती है उसके स्ट्रेंट होती है बैक्टेरी शेंट यह जाएगा तो इस्ट्रेंट और रिजिटी बेकार हो जाएगी 10 इंट्रॉप् अब यहां से क्या होगा उसकी सेल वाल की जो सिंथेसिस है जो नया बनना चाहिए वो कुछ नि बनेगा रिजल्ट इन वीक निंग ऑफ दा बैक्टेरियल सेल वीक उसका जो सेल है वो वीक होना स्टार्ट हो जाएगा एंड इवेंचुली अंत्यदा आखिरकार कॉजिंग सेल लाइसिस लाइसिस मतलब फूड या ना चीज उसके इंदर की बाहर निकल आएगी और वो मर जाएगा यही तो चाहिए हमें बैक्टेरिया मर जाए हमारी बाडी का हमें बिमार ना कर पाए ओके देयर स्टिल वाइड बड़े प्यमाने पर इस्तमाल होते हैं और डिफ्रेंट बैक्टेरियल इंफेक्शन दो यद पी तो भी मैने टाइपस ऑफ बैक्टेरिया है डवलब रेस्टेंस फॉल्लोईंग एक्स्टेंसिव यूज होता क्या है यह आज भी इस्तमाल किये जा रहे है अगर हम बहुत इसके बार बार उसी का इस्तमाल होता रहे मैं आज मारू आ यह खाया फिर बिमार फिर खाया तो मेरी बाडिका जो बैक्टेरिया है वह इसके अंगे रिजिस्टेंस कर लेगा फिर उसका असर नहीं होगा है ना बीटा लेक्टमें इसको तोड़ने वाला काम पैदा हो 10% of people report that they are allergic to pencil in लाइन को सब्सक्राइब तो दस लोगों का अलर्जी हो जाएगी हाँ अगर अप्टो 90% of this group may not actually be allergic 90% allergic नहीं होते हैं serious allergic only occur about जो एक्टम खतरनाक वाली है गया बंदा 0.03% ठीक है ना दोस हूआ अलर्जिक तो पैंसलीर आर मोस्ट ओफन गिवन सफलोस्पोरीन जो पैंसलीन से allergic है उनको लोग क्या दे देंगे सफलोस्पोरीन सी अनदार बीटालेक्तों यह buffet सब्सक्राइब नहीं है इतना की पैंसलीन उसके साड़ इफेक्ट उतने नहीं है किलियर है ओके तो यह बताया था नहीं पैंसलीन वास डिसकावर इन 1928 बाइस स्कॉर्टेश साइंटिस्ट अलेक्जेंडर फ्लेमिंग एज़ा गूड एक्स्ट्रेक्ट आफ पी रुबेंस क उसकी प्लेट करी छोड़ दिया ऐसी किसी वैसे एनिहाओ किसी तरीके से वह जो फंगस था उस बैक्टेरिया वाली प्लेट में चला गया होगा अब आगले दिन उन्हों नहीं देखा कि जो बैक्टेरिया की कॉलोनी ग्रोह रखी थी प्लेट की उपर अब तुम कहोंगे स चक्कर में पड़ेगा की बैक्टेरिया मर कैसे गया फिर उन्होंना ट्राइल किया और देखा कि अच्छा यह फंगस बहुत काम की चीज है और देखो आज काम की है ओके तो यहां पर हमारे पास देखें नहीं स्टार नहीं है इसके पास तो इंपोर्टन नहीं है बट सीख तो लोग जो आगे इसके अंदर आएंगे क्या कहते हैं उन्में कहीं काम आएगा ओके देखते हैं देखो यह तो पताइए अब यह देखा था हमने कौंसी रिंग है बीटा लेक्टम रिंग आ जाएगी तो यहां से स्टार्ट करेंगे 1,2,3,4,5,6,7 ठीक ना यह रिंग स्टार्ट क्या हो गई है फ्यूज हो गई है दिस इस थाया दिस इस एजा है ना ओके अब देखो 3 पर 2 मिथाइल लगे हुए 3,3 डाइ मिथाइल 7 पर ओक्सो लगा हुआ है और 6 पर आ जाए तो 1 और 2 2 पर क्या लगा हुआ है फिनाईल लगा हुआ है देन एसिटाइल 1 और 2 है ना यह जो गुरूप होता है सी डवल बॉंड ओ और सी एज थ्री इस इस वाट और यह जो गुरूप होता है यह एसिटाइल गुरूप कहलाता है ठीक है सी सी ओ एसिटाइल हो गया यह एनेच अमीनो आ गया फोर पर थाया मैंना एस के लिए थाया और वन पर एज़ा बाई साइकलो दो रिंग है अब जब को यह ब्रिज बना हुआ है ब्रिज की एक तरफ देखो एक दो टीन एक तरफ एक दो एक तरफ है और इदर भीच ओले ब्रिज में कोई अटम नहीं है तो थरी पॉइंट टू पॉइंट इरो के लिए रहे है है यह साथ है तो यह क्या हो गया है टू पर क्या लगा हुए है कार्बॉक्सलिक एसिट सी OOH2 पर क्या लगा हुआ कार्बाक्सिलिक एक लियर है तो यह इंपोर्टेंट अभी आगे यह पॉर्टेंट नहीं है लेकिन आगे आएंगे तो वहां पर हमको यह हैल्प करेगा करने में ओक्या आगे आते हैं जूस की बात करें तो बैक्टेरिया के डिजीज पकड़ लेना जो तुम्हें याद हूँ मेनिंजाइटिस एंथ्रेक्स निमोनिया गौनोरिया सेफलिस है ना यह सेक्षिट ट्रांस्प्रेटर डिजीज है यह थोड़ी सी तो यह बैक्टेरिया के डिजीज है जुनको ठीक करते हैं नेस्ट बात करें स्टेविल्टी स्टोरेज तो सेम ह छबने अच्छा है यह पैंसिली ने इसको ठंडा रखा जाता है टू से एक सेंटिकेट के इसके लिए इसके लिए याद रखना बाटि समें नॉमल आजएगा जो हम लोग पढ़ते थे फिर से कह से एक लिए टू से एट डिगरी याद रखना बागए सबकारूम टम टम ट भात करें तो फाइजर पेन और पैंटर के नाम से मार्केट में अभेलिबल लाइंए ओकिट नैस्ट करें हम लोग बात अगर तो यहाता है हमारे पास स्थिसली तो सब लोग नों खाई होगी मॉक्स मॉक्स आता है ना कैप्सूल मॉक्स शीरप ओके अमॉक्सलीन क्या है कि戰安 ketoским किए अमरे पास इजन anti variety used to treat number of bacterial infection आपना टेसे हम लोग क्या पढ़ रहे हैं antibody पढ़ रहा है वो किसको मारेंगो that ये line common होगी सबके लिए Okay इंड मैंड गोकें इन अन इन इक्पीत दा पैंसिलियन binding protein वोई वाला function आ गया पूरा function लिख सकते हो यहाँ पर ठीक है अब इसको में रीड नहीं कर रहा इतना पूरा सेम ही हो गया यहां से देखो पीछे पूरा सेम हो गया पीछे वाला भी पूरा सेम है देखो जारा यहां पर क्या है 6 पर क्या लगा हो यह C यह C लगा हुआ है ठीक है ना तो 6 पर क्या लगा हुआ है एक दो और यहां पर आ जा तो 1 2 3 & 4 ठीक है ना तो 1 और 2 टू पर क्या लगा हुआ अमीनो टू पर क्या हो गया अमीनो और फिर वापस से इसके इसके टू पर अ यह रहा फूर हाइड्रोक्सी फिनाइड दैन एसिताइल सी ओ ओ यह पता है था मैंने गुरूप अभी सी डवल बॉन्ट ओ और आपके पास ऐख लो तो यह लगा है टो कर्बॉक सलीक एस अपतें के बाद तो कर्बॉक स्लीक एडर नीचे अच्छा जा पी लगा हुआ उसका फरक नहीं पड़ता से निए कि इसका मतलब डंडाई है ठीक है ना को मतलब क्या है डंडा ही होता है यूज की बात करें तो वही सब पूरी लाइन उतार दी मैंने नीचे ठीक है यूज ट्रीट मिडल इयर इंफेक्शन इस्ट्रेप थ्रोट निमोनिया इसकी इन इंफेक्शन एंड यूरी ट्रेक्ट इन्फेक्शन ओके स्टेविल्टी स्टोर की बात करें तो यहां थोड़ा सा इसके किस में थोड़ा सा रखना पड़ेगा इस्टोर कैप्सुल टैबलेट नहीं कुछ नहीं है वही रूम टंप्रेचर है कीप अभी फ्रॉम एक्सेस हीट एंड मॉइस्ट्र बात है उसको एक टाइम के बाद डिसकार्ड कर देना चाह फैक देना चाहिए उस बनाए हुए लिक्विट को इस्तेमाल नहीं करने है यह लाइन हर लिक्विट के लिए तुम लोग इस्तेमाल कर सकते हो ओके फामिलेशन की बात करें कैप्सुल पावडर इंजेक्शन टैबलेट तो मॉक्स क्लेवाम और ओलमक्स कॉमन नेम है यह ज क्या है यह सैमी सिंथेटिक बीटा लेक्टमेज रिजिस्टेंट पैंसलीन एंटिवाइटिक ठीक है ना कैसे यह सैमी सिंथेटिक है बीटा लेक्टमेज है बीटा लेक्टमेज रिजिस्टेंट बीटा लेक्टमेज के रिजिस्टेंट है उसका असर नहीं होगा इसके उपर क्लॉक्सिलिन के उपर बीटा लेक्रिमिस का अफर नहीं होता है पैंसिलिन एंटि बैक्टिरियल एक्टिविटी अच्छी बात है इसको जरूरती नहीं एक्स्टा क्लेवलिनिक एसके साथ लगाने की हमको जरूरत नहीं पड़ेगी इट बाइंस टू एन इन एक्टिवेट पैंसिलिंग बाइंडिंग प्रोटिन देखो इसमें फंक्शन अगें क्या आगया मोड ऑफ एक्टिक न सबका सेम है तो फिर से इसमें सेम ही आ गया ओके इट यूस्ट ट्रीट इंपीटी इंपीटी गो सेलोलाइटिस निमोनिया सैप्टिक अर्थराइटिस एंड यही लाइन उठाके अब लोग यूज में नीचे लिख देंगे किलियर इटी यूज्ट बाइमाउथ और बाइंजेक्शन ओके मुह के द्वारा यह इंजेक्शन द्वारा लिया जाता है केमिकल नेम और स्ट्रक्शन की बात करें तो देखो यहां पर थोड़ा सा स्पेस क साम था तो मैंने हापार कर दिया यह ओके देखते हैं क्या बोल रहा है यहां पर यहां पर सेम आजा गये यह वन टू थी फॉर फाइब और शीड़ा है कि यहां से लिकें आता कि कानी तुमार पास देख से माई अब सिक्स पे क्या आजाओ जैस यह और यहां पर वीक्या आ आ जूँ आ वन टूको एंड थरी रोज दूना कि एक वन टू एम च дост Therebaar कि सब डूरोज रड़ा रहorter कुलो अग भिज हूए 2003 लगा हुए टूवक डूल अभहर है तो दूनाइल से कि चलते हुए हो आगया है हम लोग ठीपर यह वन OR लगा हुआ है और फाइब पर 1 2 3 4 & 5 पर क्या लगा हुआ है मिठाइल लगा हुआ है वन टू अच्छा मैं फिर्टा रहा हूं जैसे मैं पता है अगर यह ऐसे दिक्कत देरा तो खीच के सीधा कर ले ना इसको बना देला ठीक है ना वन टू अक्सा जोल ओके वन पर अक्सा और टू पर एजा अक्सा जोल पड़ दिया है ओक्स और जोल 4 पर कार्बोनिल है कहां गया 4 अक्सा जोल ठीक है और यह 4 आ गया कार्बोनिल अम्यूनो ठीक है यह आ गया 6 4 पर यह आ गया में पास यह कार्बोनिल और यह आ गया क्या अम्यूनो ठीक है ना 33-dimethyl 7-oxo यह 1-2-3 7 पर फिसे क्या आ गया oxo आ गया ठीक है 4 पर थाया आ गया और यह पुरा नेम इस तरह से मेरे पास आ जाता है क्लियर है यूस वह उतार दिया मैंने जो उसमा लिखे हुए थे स्टेविल्टी स्टोरेज सेम है शुड़ी कैप इन दा रेफ्रिजिरेटर बट इट में भी स्टोर एट रूम तंबर्चर दू नॉट फ्री डिस्पोज अफ एन उन्यूस लिक्विड मेडिकेशन आफ्ट फॉर्टीन डेज करें पाउडर स्ट्पेंशन और कैप्स्व गूरूप में अविलिबल है ब्रैन निम की बात करें तो क्लॉक्सा पेन क्लॉक्सा कैप टैगो पेन और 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 बिनीन के नाम से मार्केट में अविलिबल है क्लियर चलें आगे ओके इपार्ट हमारा खतम हो यह पार्ट में कौन से बीटा लेक्टम रिंग्स कंटेनिंग एंटिबायोटिक फिर से बीटा लेक्टम रिंग कंटेनिक एंटिबायोटिक अब पार्ट भी स्टार्ट होगा डिस्किर्शन में नोट्स हैं चाहँ तो उसको पहले से निकाल के रख लो ओके आमिनोग्लाइकोसाइड आमिनोग्लाइकोसाइड आधा क्लास ओफ एंटिवाइटिक यूज्ट इसका इसका इस्तमाल करते हैं कौन से ग्राम नेगेटिव ऑख्सिजन का इस्तमाल करते हैं एरोबिक मतलब जो विधाउट ऑख्सिजन जिन्दा रहते हैं सुन्योंग यह इस अब ऑगे यहां पर हम कुछ बात है याद रहें अच्छी बात अधरवाज लिख सकते हैं कि यह क्या है क्लास ऑफ एंटिवाइटी का जो ग्राम नेगेटिव बैक्टरिय के खिलाफ इस्तमाल होता है ठीक है साथ-साथ हम इसको इसके खिलाफ इस्तमाल कर सकते हैं zes टर्म अमीनो-घ्लाकोसाइड साथ अब बीटालेक्टम में इत लेक्टम नाम पड़वा, ना क्यों प्रूब होता है ग्लाकोसाइट्वरμjang कोम साओं रूख ऐसे सब्सक्राइब करें सबसे पहला इस्तमाल किया जाने वाला अमिनोग्लाइकोसाइड है सबसे इंपोर्टेंट सबसे ज्यादा एफेक्टिव ठीक इसलिए यहां पर इसी का जिक्र है इस को कहां से निकाला गया है जो फंगस है स्ट्रेप्टोमाइस ग्रीस से निकाला गया एंड इस दा अर्लियस्ट मॉडर्ण एजेंट यूज सबसे पहला एजेंट था जो टीवी टीव क्लॉस से ख्लाफ इस्तमाल किया गया था मोड अफेक्षिन की बात करें तो वही है यह आपर देखो देखो डेक्ट बांडिंग टू अमीनो एसाइल साइट ऑफ सिंस्टी एस राइबोजोम ला रहने विदिन दा सट्टी एस राइबोजोम सब्रीडिंग टू मिस्रीडिंग ऑफ दा जैनेटिक कोड एंड इनिवीशन और टांसलेशन यहां पर इसका क्योंकि वो तीन सेम थे उनका काम एक तरीके से था यहां पर यह क्या कर रहा है यह पार्ट देख लो तुम 30S राइबोजोम किसी को याद हो इस तरह से राइबोजोम जूड़े रहते हैं और यह अपने उपर क्या बनाते हैं प्रोटीन बना रहे होते हैं यह डाइग्राम कुछ को 30S तो यह इसी के साथ जाके जुड़ जाएगा 30S के साथ और मिस रीडिंग ऑफ जनेटिक कोड मिस रीडिंग स्टार्ट करेगा प्रोटीन के अंदर कौन लगते हैं अमीनो एसिड किसके बाद कौन सा अमीनो एसिड लगना है यह उसको मिसमेश करवाद जो प्रोटीन अच यहीन लोग प्रोटीन सिंथैसिस को करवड़ कर देता है इंकर फियर विद प्रोटीन सेंथैसिस के लिए रहें यहीं सब में आ जाएगा ऑके क्लासेराशनि बात करने तो यहाँ पर हम लोगों इसको टीन जनेरेशन तो टुड़ा हुआ है फॉर्स जनेरेशन सेगंडंड वह स्ट्रमाइशन को सब्सक्राइब यह यह स्ट्प्र्माइशन यह आता है मेरा पास इस्ट्रमाईशन Imagine स्ट्रोमाइसित अंडर ब्रोड इस्पेक्ट्रम में ना यां। लिदी ब्रोड इस्पेक्ट्रम मतलब यह हो गया जोcend छू अम नेगेटिव दोनों बैक्तिरिया को किल करेगा अमीनो ग्लाइकोसाइड एंटिबायोटिक मेडिकेशन ठीकर आप सीरसे लिख दो स्टेप्टोमाइसी नीजा ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटिबायोटिक कि लिए रहे हैं अमीनो ग्लाइकोसाइड जोड़ दो ओके यूज़ ट्रीट नंबर ओव बैक्टेरियल इंफेक्ट्ट्रम एक अलग से लाइन मना दो इट इस तरीके से बर्खो बर्खोल्ड एरिया इंफेक्ट्ट्रम प्लेग वो ना याद रहे प्लेग याद रहेगा इस तीन चार्ट नेम इजी जी याद रहेंगे उनको याद कर लेना है ठीक है फॉर एक्टिव ट्यूब टुगेदर विज आयसो निया जीट हम लोग पढ़ चुके हैं किसमें पढ़ा था हम लोगों ने टीवी वाले चैप्टर में ठीक है ना रिफैमसीन एंड पायर जी पर इसको दे दिए जाता है अब बच्चों इस्ट्रेप्टो-माइसीन का यह दो इस ट्रक्चर ठीक है ना वड़ा खतरनाक सा है तो इसको मैं यह आपर एक्स्प्लेन नहीं करूंगा जैस दिखा दिया यह रिंग है सारी एक्चली यह रिंग ऐसी है इसको मैं ऐसे 1 2 3 4 5 6 ठीक है ना यह जो रिंग होती है यह सुगर रिंग होती है ठीक है तो अपने कोर्स में भी नहीं है बहुत लंबा चोड़ा नाम है एक तो समधाना सुरू करेंगे तो टाइम भी जाद लगेगा इस रिंग को हम लोग देखेंगे ठीक है तो इसको भी डाल दिया मैंने छोड़ देना इसको आगया जाओ यूज़ेश इट नंबर ऑफ बैक्टरियर इंफेक्शन उपर जो लाइन थी उसी को मैंने यहां पर पेस्ट में किया हुआ है तो वह इस तुमको याद रखना है ओके इस्टेडिल्टलिटी सेम है स्टेबल्टी इस्टेडी इस्टेडी इस टोटेट्रेश ए रोम व्यश्ट्र कीप आवे फ्रों लाइट हो जाएंगे ट्रफाइकलिस को है ट्रnicaine ट्रेट्रा चालिक समा ना जासे लिक ची nagging अल मतलब चार्न और साइकलिक मतलब चार साइकल सैक्लिक जैसी कोई चार चीज हों when तो देखा भी रखा है ए बी दिश्री जाड रिंग घंगा तो यह चार रिंग है इसको क्या बोला गया तेट्रासाइक्लिन और देखें थोड़ा सा सब्सक्राइब जोड़ना है अदर सबके दर चार रिंग वाले च्रॉक्चर तो पाया जाएगा ठीक है इस आइधर आइसोलेटेट डेरेक्टली from several species of streptomyces bacteria और produce semi-synthetically from those isolated compound के रहा है याद तो इसको directly हम लोग निकाल लेते हैं यहां से streptomyces bacteria से ठीक है और यह इसको semi-synthetically बनाते हैं यानि कि थोड़ा यह लेते हैं थोड़ा अपना compound मिला करके artificially इसको हम लोग तयार कर लेंगे tetracycline are named for और देयर 4 क्यों नाम इसका ऐसा है 4 tetra hydrocarbon ring चार है इसके पढ़र और आगे derivation तो in iron ठीक है ना तो इसी लिए इसका नाम क्या पढ़ गया चार रिंग तो tetracyclo और आखिरी में iron लगा दिया गया तो cyclin tetracycline इस तरह से इसका क्या पढ़ा नाम पढ़ा वाइल और tetracycline have common structure क्या रहा है जबकि सारे tetracycline का common structure है they differ from each other by the presence of chlorine methyl and hydroxyl group ठीक है ना यह देखो basic structure सब में सेम रहेगा जहां कहीं पर लगा हुआ है तुम्हारा जैसे की यह hydroxyl group लगा हुए तो यह methyl group लगे हुए तो बस इनी का अंतर रहेगा बाद बाकि यह रिंग सब में क्या रहेगी common रहेगी अब क्या कह रहे है इस modification ठीक है do not change their broad antibacterial activity यह साइड में थोड़ी बाद changes आते हैं इस से इनकी antibacterial activity पर कोई भी फरक नहीं पड़ता है बट डू अफेक्ट pharmacological properties such as half life and binding to protein in serum पड़ किस चीज़ परक पड़ जाएगा कि यह कितनी देर के लिए body में रहेंगे और हमारे plasma जो है serum है जो हमारे serum protein है उससे यह किस हिसाब से बाइंड करेंगे ठीक है यह जो हम को रोजी पड़ेंगे वहाँ पर बाइंडिंग वाली सारी बाते करेंगे यह बात अगर भी समय में ना आए तो जितना समय में उसको थोड़ा सा अपनी लेंगेज में लिखना बस के लिए रहें को के आगे आते हैं टेट्रा साइक्स आर्णा चीपेस्ट क्लास सबसे सस्ती है बहुत सब्सक्राइब होते हैं यह एंटिवाटिक अविलेबल एंड हैव बीन यूज़ एक्स्टेंसिवली इन प्रोफाइल एक्सिस एं ट्रीटमे यह क्या है ग्रोफ इनिमीटर से यानिकि बैक्टेरियो स्टेक है रेदा जैन किलर से किल नहीं करेंगे बैक्टेरियों को रोक देते हैं ठीक है ओके एंड और उनली इफेक्टिव अगेंस्ट मल्टिप्लाइंग माइक्रो और जो माइक्रोगनिजम अपना लगाता डिवा असर दिखाएगा के लिए रहें ओके मोड़ अक्षिन की बात कर लें तो देखो आल्मोस्त वही सेम ही है देया शॉर्ट अक्टिंग एंड ठीक है शॉर्ट अक्टिंग पैसिवली डिफ्यूज थूदा पोरिंस चैनल इन दा बैक्टेरियल मेंब्रेंड यह बैक्टेरिया इसमें क्या है फोड़े चैनल मतलब चैनल टाइप के रहते हैं तो बहुत बड़ा कर दिया मैंने यह ठीक है कोई बात नहीं इसको कवर करता है इसके अंदर इसके अंदर यह एंटर कर जाएगा डिफ्यूज कर जाएगा डिफ्यूज मतलब फ्रॉम हाइर कांसेट्रेशन लुवर कंसेट्रेशन यह चला गया अंदर ठीक है मेंब्रेन से होता हुआ है दे इनिविट प्रोटीन सिंथेसिस अंदर क्या करते हैं प्रोटीन सिंथेसिस को रोग देंगे बाइब बाइंडिंग रिवर्सिवली विद्धा बैक्टेरियल 30 राइवोजोम है मैं मैंने ब सब्सक्राइब है मो calculating रहे हैंग सब्सक्राइम प्रोटीन होता है में लर्रन यह प्रोटीन के शिंथेसिसमेंगे लेकर करके आता है वहां पर जाके इसको चिपका के रोग देता है यह कोई बात नहीं को याद है तो ध्यान रखना रखना राइव जिन लोगो पता है उनको बता दू मैं रहता है तीन जगे होती एक दो और अधाय देखोगे बना रहा होता है तीन जगे हो पाई जाती है इसके इसके अंदर यह को याद अच्छी बात है नहीं याद है तो तो कि बार 30S वाली बात याद रखना है They also bind to some extent the bacterial 50S ribosomal subunit They also bind to some extent कई बार कुछ हद तक या 50S जो ribosomal को दूसरा पार्ट है उससे भी बंदे आती है May alter the cytoplasmic membrane and cytoplasmic membrane हो क्या करेगी alter कर रही है, बदल दे रही है causing intercellular components to leak from the bacterial cell और responsible curve होती है किसके लिए कि cell के अंदर के जो component है वो निकल निकल के bacteria से बहार आ जाएंगे तो bacteria क्या हो जाएगी, death हो जाएगी, वो तो single cell organism है, मर जाएगा वो तो clear? ओके, आगे आते हैं तो इस तरीके से हमारे पास tetra cycle चल रहे थे, उसके बारे में general information यह उसकी classification है जो की बहुत ज़्यादा tough नहीं है तीन बेसमेट डिवाइड कर रखा है short acting, intermediate acting और long acting, ठीक है time के हिसाब से कितने दिर के लिए यह इनकी half life होती है body के अंदर उसके हिसाब से, clear? ओके, तो अब देखते हैं इसके अंदर हमारे पास पहला ड्राग है doxycycline, कोंसा ड्राग है? doxycycline, तो जनरल बात क्या लिख दो कि इसके बारे में कि जो doxycycline है जो doxycycline है जो doxycycline है ब्रॉड स्पेक्ट्रम tetracycline, ब्रॉड स्पेक्ट्रम है यह टर्म सो टाइफा, साइफली, फोड़ा नाम पहले वाले भी आ गए है कुछ यह भी आ गए तो कुछ बैक्टेरिया वाले में बता दू मैं जो बैक्टेरिया पढ़ रहे हम लोग कुछ कॉमन चरपास नाम याद रख लेना सब में लगाता हो गए चल जाएगा ठीक है ना ओके, इडिस आल्सो यूज्ट तो प्रुवेंट मलेरिया इन कॉम्बनेशन विद कुणीन के कॉम्बनेशन में यह मलेरिया को प्रुवेंट करने में भी काम में आता है डॉक्सिसाइकलीन में भी टेकन बाइमाउट और बाइंजेक्शन इंटी दो भी या तो मुझ से खाली आजाएगा या इन्जेक्शन दे दे जाएगा इसका केमिकल नाम है ठीक है तो केमिकल नाम हम लोग स्टार्ट करें ओके तो वन इलेवन है ओके तो यहां पर क्या हो जाएगा वन टू दिखाई दे रहा है काला चेंज कर दूँ वन टू थ्री फोर यह जॉइंट आ जाएगा ब्रीज आ जाएगा इसको रहा ओलेंगे फॉर है फाइव इसको क्या वह जाएगा पाइव यहे जाएगा 10, यह हो जाएगा 10A, 11, यह हो जाएगा 11A, यह हो गया 12, यह क्यो हो जाएगा 12A, किलियर है, यही पढ़ा था हम लोगों ने, यही देखा था हम लोगों ने, structure याद आ रहा है, कहां गया, कहां गया, यह रहा, हाना, 1, 2, 3, 4, 4A, इस तरीके से पुरी हम लोगों ने, देखने हैं, अब सिंपल होगा, कुछ करना ही नहीं हमको यहाँ पर, दो को यहाँ पर 4 से स्टार्ट क्या हुआ है, 4 पे डाइमिथाइल, एक सी यह रहा, एक सी यह रहा, डाइमिथाइल अमीनो, then 3, 5, 10, 12, 3, 5, 10, 12, and 12A, यहाँ पर क्या है, hydroxy, OH ग्रूप लगा हुआ, त और 11 पर क्या हो गया, डाइकसो हो गया, 4A पर और 5, 5, then 5A, then 6, है ना, टेट्राहइडरोक्सो, है ना, यहाँ पर क्या लगी हो, हाइडरोक्सो लगा हुए, मतलब डवल बॉन्ड नहीं है, 4H हो गया, टेट्रासीन, 1, 2, 3, 4, टेट्रासीन, 2 कार्बाक्सामाइड, यह रहा C, 2 कार्स, CO, NH2, यह लगा हुगा है, कार्बोक्सामाइड, किलियर हुआ, रिंग स्टक्चर यह, ठीक है, आगे आ सकता है, चलते हैं, अब आगे चलें, अगर यूस की बात करें, तो जो उपरवाली यूस थे, वह भी नहीं लिख दिये हैं, यहाँ पर, स्टेविल्टी स्टेवलेट, स्टेवलेट, सिंपल है, अपना, वही लिखना है, कि रूम टंपेचर और कहां से कहां पर, इसको कीप अभी फ्रॉम लाइट और मॉश्चर, फॉमलेशन की बात करें, तो कैप्सूल, टैबलेट, ओंटमेंट, सस्पेंशन, पाउडर फॉर ब्रैंड नेम की बात करें, तो अक्ने डॉक्स, एपी डॉक्स, अवी डॉक्स, लबी, बाइडॉक्स, डीटी और सी डॉक्स के नाम से मार्केट में अभिलिबल है, किलियर, चलें आगे, नेक्स्ट इसका जो ड्रग है हमारे पास, मीनो साइकलीन, ठीक है, मीनो साइकलीन क तो हम लोग सोल्ड करते है, ब्रैंड नेम मीनो सिंक के नाम से, टेक्साइकलीन अटिपक जो K divər तट्रयूक्स, नॉस्ट डॉक्स, ऑध्यक्स, यह इसके उसके यूज में आ जाएगा, बात समस्वा नेंगी बातियों में, और वह जर्णल इंट्रों में सब में डाल हो गया यह फाइव यह हो गया सिक्सिक्स हो गया 78910 ऐसे इस सेवन यह नहीं हो गया तो यहां से लेकर यह नेमिंग थी तो सेम हो जाएगी पीछे वाली थी के वह यहां देख लो और वह चैसरा करें विन लागा सब्सक्राइब 10 यह 3 होना चाहिए है यहाँ पर 310 और यहाँ पर 11 भी नहीं होगा 310 12 वाट 12 यहाँ क्या होगा 12 वाट 12 वे Tetrahydroxy 312 Dioxo यहाँ पर आना चाहिए 1 11 ठीक है तो कोछ गरवड हो गया हमें लग रहा है आप यह बाद नहीं 1 11 Dioxo 4A 5A है ना जहाँ जहाँ पर Hydrogen है Double One ने उसको मेंशन किया गया है Tetrazyn 2 पर क्या लगा हुआ है करवक समाई लगा हुआ है के लिए रहे Use की बात करें तो Use मैंने बताए जो यहाँ पर Use थे वही उठा करके Pneumonia, Acne, Rheumatide, Arthritis Stability, Storage वही सेम है कुछ अंतर अलग नहीं है Formulation की बात करें तो Tablet, Capsule, Injection के नाम से Market में अविलिवल है Brand Name की बात करें तो CNN, Sinomycin, Divine, Minolox और Minoj के नाम से Market में अविलिवल है Clear है? बात समझ मा रही है चले आगे Good कोई नहीं ठोड़ा सा लेंदी है टॉपिक ठीक है? पॉस को लो वीडियो पानी बानी पीलो ठीक है? ओके Macrolides दो और बचे हुए Macrolides और Miscellaneous Clear है? तो देखतें Macrolides क्या है अब Macrolides में एक चीज़ अच्छी है इसका structure देख रहे हो बाद बागी हमें यहां पर कुछ करना ही नहीं तो सिर्वा हमारे लिए सिंपल हो गया क्या कह रहा है? तब Macrolides अग्लास अफ नेच्रल प्रड़क्ट देट कंसिस्ट आफ लार्ज Macrolides लेक्टोन ठीक है? लेक्टोन रिंग हो गई विच्ट वन और मोर डियॉक्सिस सुगर यह सुगर आगे वन बताया थाना यह एक, दो, तीन, चार, पांच, छे यह यह सुगर होती है सुगर मतलब कार्भाइडट वाली सुगर होती है यूजली क्लैडिनोस एंड डैसोसमाइन में भी अटेश्ट यह दो सुगर है जो की हाँ पर क्या है इसके हाथ अटेश्ट रखी है यह लेक्टोन रिंग इस यूजली 14, 15 और 16 मेंबर यह कैसे होती 14, 15 और 16 मेंबर यह रिंग है काउंट करोगा अगर एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ, देस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा ठीक है, 14 होगा, 15 होगा है 16 मेंबर रिंग रहती है जनरली तो यह रिंग के मेंबर आजाते है ओके तो यहाँ पर क्या कह रहा है सम्मेकुलाइट्स है, एंटी बाटिक और एंटी फैंगल एक्टिविटी इंकी एंटी बाटिक और अंटी फैंगल एक्टिविटी दोनों होती है एंड यूज्टाइज ग्रोथ रादर देन किलिंग बैक्तिरियों नहीं कर रहे है इस्टेटिक हैं सब प्रेस करते दबा देते हैं या रोग देते हैं बैक्टिरा की ग्रोथ को मोड़ अफेक्शन वही सेम आ गया 50S राइबुजोम से बंदेगा कॉजिंग दा इनिविशन ओफ बैक्टिरियल प्रोटीन सिंथेसिस ठीक है ना आफ्टर बाइंड दरग पिर वेंट दा ट्रांसलेशन ट्रांसलेशन क्या होता है फॉर्मेशन ओफ प्रोटीन ओवर आ रन असोगा कहते हैं ठीक है आगए आते हैं क्लासिफिकेशन ट्रॉर्च क्लासिफिकेशन नीबात करें तो जैसे मैंने बताया या तो 14 मेंबर रिंग ह हर है यहां यहीं फोर्टिन मेंबड रिंग है या सब्सक्राइम होगी होगी या सब्सक्राइब होगी होगी ठिक है सब incl. दक बात करें तो जुष न 003-4 G3 कोर्स में भी है और और कोर्स में नहीं है ओलिए डो ऑलिंडो माई तो यह तो मैक्रोलाइट एंटिवाइटिक्स यह सब्सक्राइब कर देते हैं आगे आते हैं इसकी पहली ड्रग समझते इसके बारे में एंटिवाइटिक यूज्ट फॉर ट्रीट्मेंट आफ नमबर ऑफ बैक्टिरियल इंफेक्शन यह मेरे खाल से याद होई होगी लाइन हैं तुम लोगों को अब होई की नहीं होई अरे बोलो हो गई यह लाइन दो याद हो गया कि ठीक है मोड ओफ एक्शन वही सेम 50 से चिपकेगा और प्रोटीन सिंथेजिस को रोग देगा ठीक है यह बैक्टिरियो स्टेटिक और बैक्टिरियो साइडल इन एक्शन दोनों ह होता है ठीक है इस्टेटिक भी करता और साइडल भी हो जाता है डिपेंडिंग ओन दा कंसेंट्रेशन कंसेंट्रेशन ज्यादा हो जाएगा तो मार देगा कंसेंट्रेशन कम रहेगा तो यह साइडल हो जाएगा ओके एडड़ साइट ऑफ इंफेक्शन एंड सब्टिबल तो रे-इस पहले उपिश्ट्रेटरख इंफेक्शिन यहूग फिटإश्ट रेक्ट सांस लेने का इसकी इंफेक्शिन हो गया उंगली काकली माईडिया फिल्बबिक इंफ्लमेंटरी डिजी तो मारस संसब्धी रहता है एनड इंज they ठीक है इट कैन वे गिवन इंट्रावीनसली एंड बाइ माउथ है ना इंजेक्शन से और माउथ से दोनों से इसको दे सकते हैं किलियर है चैमिकल नेमा इस्टक्चर जैसा कि मैंने बताया हम लोग केवल सिर्फ इसके दर्शन करेंगे ठेला दर्शन कर लिए रिंग कर सकते ह तो यहां पर कितनी है ठीक है और हम उसको करना नहीं है आगे आते हैं करना जाब कर सकते हैं समझाओंगा बाद में इसको में जब कुना में किचर कराऊंगा ओके इस यूशू ट्रीट रेस्पिरेटी ट्रेक्ट इंफेक्शन वह जो उपर लिपाया था वही साही लाइन मे एकने डर्म एकने लैक और एल्थ्रोसिन के नाम से मार्केट में अवेलिबर है कि लिए रहे हैं चलते हैं आगे एजित्रोम आइसीन यहीं बड़ा कॉमन सट्राग है है ना सब लोगों लगबाग खावी रख्यों कभी ना कभी तो पहली लाइन बड़ी कॉमन है है ना कि एक एंटिबायोटिक है ठेट सारे बैक्टेर के इंफेक्शन को मारता है ठीक है कदम यूश्यू टीट मीडल इयर इंफेक्शन है इसकी यूज लिख लो मीडल इंफेक्शन है स्ट्राप त्रोट गले में खरासे हैं निमोनिया है ट्रेवलर डाइरिया एं शर्टन अधर इंफेक्शन सब में काम आता है इसको अभी फिलाल के लिए हम लोग छोड़ रहे हैं क्या दर लग रहा हो कुछ लोगों को यह क्या बला है कोई बला नहीं है जब इसको करेंगे तो यह भी असान लाएगा ठीक है यूज की बात करते हैं यूज तो वह बताया जो उपर लि सेम ड्रक की केटिगरी में लग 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 सेम रहते हैं दो चार कुछ उपर निचो हो जाता है ब्रैंड नेम अजितराल सब लोगों ने सुन रखा होगा अजितराल एजी एजी रैस और एजी प्रो क्लियर है आगे आते हैं मिसलेनियास क्लोरम फैनिकॉल भी बड किसे निकाला गया इसको स्ट्रेप्टर माइसिस निकाला गया ठीक है इट है इस बैक्टिरो स्टैटिक एक्टिविटी मोड अफेक्शन की बात करें तो अगेन वह ही है बाइंड टूदा बैक्टेरियल 50S राइबोजोम सब यूनिट क्या करेगा यह इंटरफियर करेगा विद प्रपिट्स अब इस ने इस एंजयम का नाम लें दिया अल्टीमेटली देखो होने क्या वाला है यह क्या कर रहा है एस एक्या रिजल्ट बैक्टेरियल प्रोटीन सिंथेसिस इस ब्लॉक ठीक है लटिमेटली क्या होने वाला जिहान क्या रखना है 50s से चिपका और क के नाम छोड़ दो जो लोग याद कर सकते हैं याद वही वच्चा कर पाएगा जिसको प्रोटीन सिंथेसिस की पूरी प्रॉसेस पता होगी अदर्वाइस रटना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा ठीक है ना तो प्रोटीन सिंथेसियां समझाऊंगो तो अपने आप में दो एक दिर घंटे का लेक्चर हो ठीक है आगे आते हैं देन इट इस तो ट्रीट में जाइटीज प्लेग कोलेरा टाइफाइब सीवर ठीक है एटीज यूज बाय माउथ या इंजेक्शन है ना यूज के अधा माउथ दोरह या इंजेक्शन दोरह यह यह यूज है इसी को उत है है ओके यह आगया एक या दो और यह क्या यह एक इतामाइड वाला स्ट्रेक्चर बन रहा है यह रहा है घ्रिक है ना तो 2-2-1 और 2-2-2-2 डाइकलोरो फिर एनन पर लगा हुआ है यहां से हम ले लेंगे 1, 2 और 3 है ना 1, 3, 1, 3 डाय हड्रोक्सी दो OH ग्रूप हो गए और फिर 1 पर क्या लगा हुआ है 1, 2, 3 and 4 4 पर क्या है नाइट्रो 4 नाइट्रो फिनाइल और 1, 2 और 3 प्रोपेन और 2 से जुड़ा हुआ है तो 2 I और असे टामाइड किलियर है यूज तो उपर लिखेते हैं हमने मेरेंजाइटी स्प्लेग कोलेरा टाइफाइट फीवर इस्टोरिज कंडिशन सेम है कुछ ज्यादा अंतर नहीं फॉर्मलिशन में कैप्सूल सस्पेंशन आइयर ड्रॉप पाउडर फॉर इंजेक्शन है ना इंजेक्शन के लि नहीं बात करें किलिंडा मैंसन इजन एन एंटीविटेक मेडिसीन उस्टीटमेंट अव नंबर ओ बैक्टेरियल इंफेक्शन लाएन तो कमन होगी किलिंडा मैंसन सैमी सिंथेतिक ब्रॉद स्पेक्ट्रम एंटीविटिक प्रॉद्ध बाइच थैमिकल मोईफिकेशन ऑफ parent compound linkomycin क्या लिख सकते हैं यहाँ पर कि क्लिंड़ माइसीन is the modification of linkomycin एना ऐसे एक लाइन लिख सकते हैं कोई दिख्कत अली बात नहीं है mode of action जब को वही है कि यह peptide tRNA from bacterial ribosome thereby disrupting a bacterial protein synthesis again यहाँ पर किया है इस बार जो transfer RNA है उसके साथ यह है उसको तोड़ दे रहा है जो अमिना एसिट को ले लेकर आता है protein मिलाने के लिए उसको यह तोड़ दे रहा है तो protein बन ही नहीं पाएगी इस यूज़ टू ट्रीट ऑस्ट्योमराइटिस बोन की प्रॉब्लम है जॉइंट इंफेक्शन पैल्विक इंफ्लमेटी डिजीज इस इस्ट्रैप थ्रॉट निमोनिया एक्यूट ओट्राइटिस मीडिया ना मिडल एर का जो प्रॉलम हो जाता है और तो इस तरीके से यहां पर है तो उपर की दो तीन लाइन में याद हो चलियोंगे तुम लोगों को है ना वीडियो पॉस्ट कभी मन में दोराल लेकर अच्छा इस तरीके से बहुत जल्दी चीज़ें जाद हो जाएंगी इस टेकन बाइमाउट से ना बाइंजेक्शन इन इस एक्रीम जैस दोखो फॉर्मलेशन इसकी यहीं के लिए हो रही है माउस तेबलेट इंजेक्शन मतलब इंजेक्शन हो गया जैल क्रीम फॉर्मलेशन ही के लिए रोगे इसकी अप्लाइट टुदा इसकीन और इन दा वैजाएना ओके केमिकल नेम की बात करें तो यहां पर देख सकते हैं अगेन जो यहां पर है हमार पास क्या है टू कर प्रोपाइल पाइरोलीडीन ओके प्रोपाइल एन और टू क्लोरो यहां क्या है ट्राइ हाइड्रोक्सी ओके यहां पर आते हैं हम लोग वह वन टू थ्री फॉर फाइव और शिक ठीक है ना तो यह आ गया एन वन और टू ठीक है यह वन हो गया टू हो गया ओके देखो यह हमार पास क्या जाएगा कारवक्सामाई यह सिए ना देख लोग और यह एन यह आगया कारवक्सामाई और यह लगा किस पर है यह वन और टू पर लगा हुए ठीक है तो आ जाते है हम लोग यहां पर एन पर N से क्या जड़ा हुआ है 1, 2, 2 क्लोरो और 1, 2 और 3 2 क्लोरो यह हो गया फिर कह रहा है 1 से 1 पर क्यों जड़ा हुआ है 1, 2 1, 2, 3, 4, 5 3, 4, 5 ट्राइ हाइडरोक्सी 6 पर क्या है मिथाइल और S से क्या होता है सलफा केवल S रिंग में होता तो क्या होता थाया आज से लगा हुआ है तो सलफानिल, ऑक्जेन यह ऑक्जेन आ गया 2 आई, उसे जड़ा हुआ है तो क्या, आईल हो गया यह ठीक है, देन प्रोपाइल 1, 2 और 3 और 1 पर क्या लगा हुआ है यह रहा, मिथाईल 4 कहा है 4 प्रोपाइल 1, 2, 3, 4 1, 2, 3 प्रोपाइल हो गया 4 पर क्या हो प्रोपाइल प्रोपाइल और यह अगे पाइललेडीन और किसे लगा हुआ है 2 पर क्या लगा हुआ है कार्बक्समाइड लगा हुआ है ठीक है, अपने कोर्स में नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, समझा जी हमाने किस तरह से देखा जाता है ओके, यूज, इस यूज़ ट्रीट ओस्ट्यो वो सारी बात है जो उपर हमने पढ़ी थी स्टोरेज, कंडिशन वही सेम है फॉर्मुलेशन, कैप्सूल, जेल इंजेक्शन, लोशन और औरल सलुशन, क्लियर है ब्रैंड नेम की बात करें तो सिलोसीन, सिलोसीन टी इवोकलीन और क्लिंडीस के नाम से मार्केट में अवेलिबल है ओके तो ये हमारे पास क्या हो जाता है जो ड्रग्स हैं हमारे पास ये कवर अप हो जाती है सारी के सारी ये ये यादे हम लोग अजित्रोमाइसीन दूसरा ये यादे हम लोग ओके थोड़़सा कन्फीजन हो गया था ठीक है तो पूरा हो गया में अगे लाश्र का दो पाट छुड़ गया है सो मैं चेक कर रहा था तो एंटिवाटिक वाला चैप्टर तुम लोगो काफी हथ तक एक चीज अगर नोटिस करोगे ना इसको ना कंपरेटिव तरीके से पढ़ना नोट्स निकाले ना डिस्क्रिप्शन से जब एक पढ़ोगे ना उसका जब दूसरा आएगा तो कुछ सब में पांच प्रफल तो धिवाग में सैट करो बीटा लेक्टम है ना दूसरा घए था तो चीज़ें क्या होगे और ध्यान रखो इस्ट्रक्टर और आई ऊपीचे केवल स्टार वालों की पढ़नी है ना तो बहुत ही आसान है बहुत ज्यादा है यह नहीं देखा में बहुत ज़्यादा है ही नहीं मैं ऐसी प्रैक्टिस कर दोंगा उसकी बाद में ठीक है तो कंपरेटिव पढ़ना हॉच्पाउच मत कर देना सब हॉच्पाउच जाएगा करके एक पढ़ लो दूसरा पढ़ो तो उसको सबस्क्राइट करके चलना कि अच्छा यह इसका था कोशिश करना बात समझ में आ गई करो गिना वैसा ही और एक बार ने तो दो बार दो बार ने तो तीन बार देखोगे तो अपने आप चीज़ें दिमाग में क्या होंगी सैट हो जाएगी किलिए रहे तो क्या करना है रिवाइस करना है और पढ़ना है अल दा बेस्ट